हेलो दोस्तों, आज मैं आपको बताऊंगा कि आपको अपना instagram कैसे मोनेटाइज करना है, कहां पे जाके मोनेटाइज का ऑप्शन आएगा और इसका क्या क्राइटेरिया है। काफ़ी लोगों के कमेंट आए थे कि कोई भी सही तरीके से नहीं बताता, सब लोग उल्टा सीधा बताते हैं। आज मैं आपको बिल्कुल सही तरीका बताऊंगा कि कैसे आपको अपना instagram Monetize करना है। सबसे पहले आप लोगों को अपना जो instagram है उसे अपडेट करना है प्ले स्टोर में जाके, और आपको ध्यान रखना है इसका जो वर्जन होना चाहिए वो बीटा वर्जन होना चाहिए, क्योंकि सबसे पहले जो अपडेट आ रहे हैं वो बीटा वर्जन पे ही आ रहे हैं। अपडेट चेक करने के बाद आपको इसे ओपन करना है। ओपन होने के बाद आपको यहाँ पे ध्यान देना है आपका जो अकाउंट है वो प्रोफेशनल अकाउंट होना चाहिए, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा प्रोफेशनल डैशबोर्ड, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे देखिए एक ऑप्शन आ रहा है your tools का, यहाँ पे लिखा हुआ आता है बोनस। बोनस का मतलब है आपका जो instagram है वो मोनेटाइज हो चुका है, ठीक है। तो यहाँ पे बोनस का ऑप्शन नहीं आ रहा, इसका मतलब हमें अपने instagram को मोनेटाइज करना है। इसके लिए ऊपर देखिए सेटिंग का लोगो बना हुआ है, यानी कि सेटिंग का ऑप्शन आ रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे एक ऑप्शन आ रहा है तीसरे नंबर पे क्रिएटर का, ठीक है। अगर आपका अकाउंट प्रोफेशनल नहीं है तो यहाँ पे ये ऑप्शन नहीं आता, तो हमें क्रिएटर पे क्लिक करना है। इसके बाद आपके सामने ये सारे ऑप्शन आ जाएंगे। सबसे ऊपर देखिए ऐड पेमेंट का ऑप्शन आ रहा है, ठीक है। मोनेटाइज होने के बाद ऐड पेमेंट के ऊपर बोनस का ऑप्शन आ जाएगा। तो सबसे नीचे देखिए मोनेटाइजेशन स्टेटस का एक ऑप्शन आ रहा है, मैं इस पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए ग्रीन टिक आ रहा है बना हुआ, you are eligible for monetization, ठीक है। नीचे जो मोनेटाइजेशन की पॉलिसीज़ हैं आप इन्हें भी यहाँ पे रीड कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको बैक आना है, यहाँ पे दूसरे नंबर पे एक ऑप्शन आ रहा है ब्रांडेड कंटेंट, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद सबसे ऊपर देखिए status setup branded content tools, आपको इस पर क्लिक कर देना है। इसके बाद अगर आप एलिजिबल हैं तो यहाँ पे इनेबल का ये ऑप्शन आ जाएगा, नहीं तो नहीं आता। तो यहाँ पे लिखा हुआ है you are eligible to use branded content tools, आपको इसे इनेबल कर देना है। इनेबल पे क्लिक कर देते हैं। इसके बाद यहाँ पे लिखा हुआ है you can now use branded content tools, आपको इसे यहाँ पे डन कर देना है, ठीक है। डन करने के बाद देखिए यहाँ पे ग्रीन टिक आ गया, you are eligible to use branded content tools. वैसे इसका भी इनेबल रहना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है मोनेटाइजेशन के लिए। तो बैक आ जाते हैं अब वापस से हम सेकंड नंबर पे जो ऑप्शन आ रहा है ब्रांडेड कंटेंट, इस पर क्लिक कर देते हैं। अब देखिए आपका जो स्टेटस है वो एलिजिबल लिखा हुआ आ रहा है, ठीक है। एलिजिबल पे क्लिक कर देते हैं एक बार। अब यहाँ पे कोई भी और ऑप्शन नहीं आ रहा, वापस से आप जो स्टेटस आता है मोनेटाइजेशन का वहाँ पे आ चुके हैं, you are eligible for monetization. अब यहाँ पे ऑटोमेटिक आपका 24 से 48 घंटे के अंदर अप्लाई now का ऑप्शन आ जाएगा। और वापस जब आप यहाँ पे देखेंगे अपडेट के बाद तो ऐड पेमेंट के ऊपर आपका बोनस का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। बोनस का ऑप्शन आने के बाद फिर आप वहाँ पे अपना बैंक अकाउंट वगैरह और अपनी जो डॉलर की लिमिट होती है वो सेट कर सकते हैं। वैसे तो इसके ऊपर काफ़ी सारी वीडियो बनी हुई हैं कि अगर आपका बोनस का ऑप्शन नहीं आता तो इसके लिए आपको हेल्प सेंटर में जाना है, ठीक है। मैं वो भी आपको बता देता हूँ, हेल्प सेंटर में आपको कहाँ पे जाके इसे सबमिट करना है। आपको यहाँ पे सेटिंग वाले ऑप्शन पे आना है। सेटिंग वाले ऑप्शन पे सबसे नीचे देखिए हेल्प का ऑप्शन आ रहा है, आपको हेल्प पे क्लिक करना है।
इसके बाद यहाँ पे देखिए मोनेटाइजेशन हेल्प का एक ऑप्शन आ रहा है, आपको इस पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे तीन ऑप्शन आ रहे हैं, तो सबसे ऊपर देखिए कॉन्टैक्ट सपोर्ट, आपको इस पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे ऑटोमेटिक मेरी ईमेल आईडी आ चुकी है और सबसे ऊपर ऑप्शन आ रहा है what do you need help with, इस पर क्लिक कर देते हैं। नीचे दो ऑप्शन आ रहे हैं, इन स्ट्रीम वीडियो एड्स और बैजेस, ठीक है। तो हम इन स्ट्रीम वाले पे क्लिक कर देते हैं और यहाँ पे वापस से तीन ऑप्शन आ गए, तो हम तीसरे वाले पे क्लिक कर देते हैं जनरल फीडबैक। ओके, अब यहाँ पे एक ऑप्शन आ गया प्रोवाइड फीडबैक, यानी कि आपको यहाँ पे एडिट करना है कि हमारा एलिजिबल तो हो गया है और हमने इनेबल भी कर दिया है, लेकिन हमारा बोनस का ऑप्शन नहीं आ रहा। तो हमें यहाँ पे टाइप करना है कि हमें बोनस का ऑप्शन अभी तक नहीं मिला है, तो जल्दी से जल्दी उसे अप्लाई करिए और आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। वैसे आपको एक बात बता देता हूँ, इसकी ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जब आप एलिजिबल हो जाएंगे, आप उसे इनेबल कर देंगे, तो कुछ टाइम बाद जब भी instagram को लगेगा, उनकी टीम को लगेगा कि आप इसके लिए आप अप्लाई कर सकते हैं, तो अप्लाई नाउ का वहाँ पे ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। ऑटोमेटिक आपका हो सकता है बोनस का भी वहाँ पे ऑप्शन आ जाए, तो आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए, तब जाके हेल्प सेंटर में से सबमिट करिए। और एक अच्छी बात इसमें यह है, अभी तक आप लोगों ने यूट्यूब पे शॉर्ट्स का जो अर्निंग क्राइटेरिया था वो देखा था, वहाँ पे जो आपकी रेवेन्यू है काफ़ी कम होती है, यानी कि अर्निंग काफ़ी कम होती है। लेकिन instagram पे ऐसा कुछ नहीं है, यहाँ यहाँ पे रील्स में आपको बहुत ज़्यादा अर्निंग होने वाली है, यानी कि बिल्कुल ट्रिपल अर्निंग होती है आपकी यूट्यूब से।
पे शॉर्ट।
तो जो भी लोग अभी तक instagram चलाते हैं, ज़्यादा से ज़्यादा रील अपलोड करिए। और सबसे अच्छी बात यह है कि आप किसी का भी कंटेंट रीयूज़ भी कर सकते हैं, उसे एडिट करके भी यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं। मोनेटाइजेशन इनेबल तभी होता है जब आप डेली अपडेट रहें, अपने instagram पे रील्स अपलोड करते रहें, तो ऑटोमेटिक instagram को लगता है कि भाई आप एलिजिबल का टाइम आ गया है, वहाँ पे वो एलिजिबिलिटी आपकी ऑन कर देते हैं, ठीक है। जब आप उसे अप्लाई कर देंगे तो आपका बोनस का भी ऑप्शन आ जाता है। इसके बाद आपको बैंक अकाउंट ऐड करना है और इसके बाद आपकी अर्निंग स्टार्ट हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। होप सो आप लोगों को सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर किसी की कोई और क्वेरी है तो आप मुझसे कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं एक नई वीडियो में। तो guys thanks for watching this video and subscribe this channel.